एक कोलेस्ट्रॉल। अंगूर खाने में जितना स्वादिष्ट होता है उतना ही सेहत के लिए गुणकारी है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट हार्ट अटैक, रक्त का थक्का जमने जैसी समस्याओं से बचाने का काम करते हैं। इसके अलावा ये कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रण में रखने में भी मदद कर सकता है। दो इम्यूनिटी। इम्यूनिटी को मजबूत बनाने में मददगार है अंगूर का सेवन। अंगूर के सेवन से इम्यूनिटी को मजबूत बनाया जा सकता है। मजबूत इम्यूनिटी शरीर को क्रू संक्रमण से बचाने में मदद कर सकती है। तीन आंखों। अंगूर को आंखों की सेहत के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। अंगूर में विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो आंखों के लिए बेहद लाभकारी माना जाता है। आंखों से जुड़ी समस्या को दूर करने के लिए आप अपनी डाइट में अंगूर को शामिल कर सकते हैं। चार कब्जा। कब्ज की समस्या से परेशान है तो अंगूर का सेवन करें। कब्ज के अलावा अंगूर को वजन बढ़ाने के लिए भी डाइट में शामिल किया जा सकता है। जो लोग दुबलेपन की समस्या से परेशान हैं उनके लिए अंगूर का सेवन फायदेमंद हो सकता है। पाँच थकान। जो लोग काम के दौरान जल्दी थक जाते हैं उन्हें अंगूर का सेवन करना चाहिए। अंगूर का सेवन करने से शरीर को तुरंत एनर्जी मिलती है। इसके सेवन से शरीर की कमजोरी को दूर किया जा सकता है। सहा इन्फेक्शन। अंगूर में एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं, जो त्वचा संबंधित एलर्जी को दूर करने और इन्फेक्शन से बचाने में मददगार होते हैं। एंटीवायरल गुण पोलियो वायरस और हर्पीज जैसे वायरस से लड़ने में भी मदद कर सकते हैं। सात ब्लड प्रेशर। अंगूर के सेवन से ब्लड प्रेशर को कंट्रोल किया जा सकता है। आपको बता दें कि अंगूर का सेवन हाई ब्लड प्रेशर मरीजों के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। अंगूर को डाइट में शामिल कर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल किया जा सकता है। आठ डायबिटीज से बचाए। हरे अंगूर खाने से डायबिटीज से बचाव करने में मदद मिलती है। ये ब्लड शुगर लेवल के स्तर को कम करके शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करता है। हरे अंगूर खाने से शुगर लेवल को मेंटेन रखने में मदद मिलती है। ये डायबिटीज के खतरे को कम करता है, लेकिन शुगर के मरीज इसे सीमित मात्रा में ही खाए। नौ अंगूर एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जो कोशिकाओं को मुक्त कणों से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद करते हैं।
मुक्त कण ऐसे रसायन होते हैं जो ऑक्सीडेटिव तनाव पैदा कर सकते हैं, जो कोशिकाओं को नुकसान पहुंचा सकते हैं और शायद कैंसर और हृदय रोग सहित पुरानी बीमारियों के जोखिम को बढ़ा सकते हैं। दहा। अंगूर दिल की सेहत के लिए भी अच्छे होते हैं। उनमें पॉलीफेनॉल्स शामिल है, जो रक्तचाप को कम करने और रक्त प्रवाह को बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। नतीजतन हृदय रोग का खतरा कम हो सकता है। अकरा। अंगूर विटामिन सी से समृद्ध होते हैं, जो एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए आवश्यक है। विटामिन सी सफेद रक्त कोशिकाओं के निर्माण को बढ़ावा देता है, जो संक्रमण और विकारों से लड़ने के लिए जिम्मेदार होते हैं। बारह। अंगूर में एंटी इंफ्लेमेटरी रसायन होते हैं जो पूरे शरीर में सूजन को कम करने में मदद कर सकते हैं। कैंसर, अल्जाइमर रोग और हृदय रोग सभी पुरानी सूजन से संबंधित रहे हैं। तेरह। अंगूर में यौगिक होते हैं जो ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मदद कर सकते हैं। यह शुगर वाले लोगों के लिए खासकर फायदेमंद है, क्योंकि यह रक्त शर्करा के स्तर में स्पाइक्स और क्रैश को रोकने में मदद कर सकता है। चौदह। अंगूर में फाइबर होता है, जो अच्छे पाचन स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। फाइबर पाचन तंत्र को गतिमान रखने में मदद करता है, कब्ज और अन्य पाचन संबंधी समस्याओं को रोकता है। पंद्रह। अंगूर में यौगिक होते हैं जो मस्तिष्क के कार्य को बेहतर बनाने और संज्ञानात्मक गिरावट को रोकने में मदद कर सकते हैं। अध्ययनों से पता चला है कि ये यौगिक स्मृति, ध्यान और अन्य संज्ञानात्मक कार्यों को बेहतर बनाने में मदद कर सकते हैं।